राधे राधे दोस्तों, जया एकादशी व्रत कथा आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आज हम आपको जया एकादशी व्रत कथा के बारे में बताएंगे। यदि आप व्रत रखते हैं तो आपको जया एकादशी व्रत की कथा जरूर सुननी चाहिए। इस वर्ष जया एकादशी 23 फरवरी दिन मंगलवार को है। माघ मास में शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को जया एकादशी के नाम से जाना जाता है। 23 फरवरी दिन मंगलवार को जया एकादशी का व्रत है। भगवान विष्णु जी की पूजा करने से व्यक्ति को इस दिन मोक्ष की प्राप्ति होती है और पिशाच योनि से मुक्ति मिलती है। आज हम आपको जया एकादशी की व्रत कथा के बारे में बता रही हैं। जया एकादशी व्रत कथा इस प्रकार है। एक समय नंदन वन में उत्सव का आयोजन हुआ, जिसमें सभी देव और ऋषि मुनि शामिल थे। उस उत्सव में गंधर्व कन्याएं नृत्य कर रही थी और गंधर्व गीत गा रहे थे। उनमें ही एक माल्यवान नाम का गंधर्व गायक था और पुष्यवती नाम की एक नृत्यांगना थी। माल्यवान को देखकर पुष्यवती उस पर मोहित हो गई। वह माल्यवान को रिझाने लगी। माल्यवान पर इसका प्रभाव दिखाई देने लगा और वह सुर ताल भूल गया। संगीत लयविहीन हो गया और उत्सव का आनंद फीका हो गया। उत्सव में शामिल देवों को यह बात बहुत बुरी लगी। देवों के राजा इंद्र ने क्रोध में दोनों को शाप दे दिया, जिसके परिणाम स्वरूप दोनों स्वर्ग से पृथ्वी पर आ गए। मृत्युलोक में हिमालय के जंगल में वे पिशाचों का जीवन व्यतीत करने लगे। वे अपने इस पिशाची जीवन में दुखी थे। संयोगवश एक बार माघ शुक्ल की जया एकादशी को उन दोनों को कुछ भी खाने को नहीं मिला, ना ही उन्होंने कोई पाप कार्य ही किया। उस दिन फल फूल खाकर ही अपना गुजारा किया। ठंड में भूख से व्याकुल वे दोनों एक पीपल के पेड़ के नीचे पूरी रात व्यतीत की। इस दौरान उनको अपनी गलती का पश्चाताप भी हो रहा था। उन्होंने फिर ऐसी गलती ना करने का प्रण लिया। सुबह होते ही दोनों ने प्राण प्राण शरीर से निकल गए। उन्हें मालूम नहीं था कि उस दिन जया एकादशी थी। अनजाने में ही उन्होंने जया एकादशी का व्रत कर लिया। भगवान विष्णु जी की कृपा से वे दोनों पिशाच योनि से मुक्त हो गए और फिर वे वास्तविक स्वरूप में आ गए और स्वर्ग चले गए।
माल्यवान और पुष्यवती के पिशाच योनि से मुक्त होकर स्वर्ग में आने पर इंद्र आश्चर्यचकित हुए और उन्होंने दोनों से शाप से मुक्ति पाने का कोई कारण पूछा। तब दोनों ने ही जया एकादशी व्रत का प्रभाव बतलाया। उन्होंने कहा, अनजाने में ही जया एकादशी का उनसे व्रत हो गया और भगवान विष्णु जी की कृपा से दोनों पिशाच योनि से मुक्त हो गए। इस तरह से मित्रों, जया एकादशी व्रत करने से लोगों को अपने पाप कर्मों से मुक्ति मिलती है। हमारी तरफ से जया एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। अगर मित्रों यह कहानी आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, स्टोरी को शेयर करें, कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान अवश्य।